नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. बिहार में 2025 में विधानसभा चुनाव होना है और 2025 के विधानसभा चुनाव से पहले अभी से नीतीश कुमार की जीत का दावा किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि जनता दल यूनाइटेड इस बार प्रचंड बहुमत के साथ चुनाव विधानसभा का जीतेंगी। ऐसा दावा जनता दल यूनाइटेड के कई दिग्गज नेताओं द्वारा तो किया जा रहा है, लेकिन विधायकों की नाराजगी चरम पर पहुंच रही है, जहां गोपाल मंडल सीधे तौर पर बगावत करते हैं। भागलपुर के अपने ही सांसद के खिलाफ आ, कई ऐलान मीडिया के सामने करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो जेडीयू पार्टी के कई अन्य विधायकों के खिलाफ भी हुंकार भरते हुए गोपाल मंडल नजर आते हैं। लेकिन इस बीच में गोपाल मंडल से इतर हटकर एक चेहरे की चर्चा ज्यादा हो रही है। बिहार में वो चेहरा है नीलम देवी का। नीलम देवी जब बिहार में आरजेडी और जेडीयू का गठबंधन टूटा और विधानसभा में जेडीयू पार्टी को बहुमत साबित करना था, उस दौरान नीलम देवी, chetan anand और प्रहलाद यादव, ये तीन चेहरे थे जो जेडीयू पार्टी को समर्थन देते हुए नजर आए थे। और उसके बाद देखा जाए तो लोकसभा चुनाव में नीलम देवी ने पूरी कोशिश की थी कि जेडीयू पार्टी का हिस्सा है तो मुंगेर से लोकसभा का चुनाव वो लड़े, लेकिन जेडीयू पार्टी के तहत ललन सिंह को मौका दिया गया, नीलम देवी को मौका नहीं दिया गया। इसके बाद अनंत सिंह जो उनके पति हैं, वो खुद ये कहते हुए नजर आए कि नीलम देवी को राजनीति में कुछ आता नहीं है और कुछ किया भी नहीं है, जबकि मोकामा से वो आरजेडी के तहत विधायिका रह चुकी हैं, अभी तक विधायिका पद से इस्तीफा भी नहीं दिया है और जेडीयू पार्टी का हिस्सा है। चर्चाएं तेज हैं कि नीलम देवी के खिलाफ लगातार जेडीयू पार्टी और उनके पति द्वारा कदम उठाया जा रहा है, तो क्या नीलम देवी अपना ये बड़ा कदम उठाती हुई नजर आएंगी कि वो आरजेडी में दोबारा वापसी कर ले? क्या आरजेडी में वापसी करने के अलावा कोई और दूसरा रास्ता क्या नीलम देवी के पास नजर नहीं आता है? क्योंकि अनंत सिंह के रिहा होने के बाद अब नीलम देवी का चुनाव लड़ना मुश्किल हो सकता है। तो क्या ऐसे में कदम आरजेडी की तरफ बढ़ेंगे? क्या लगता है आपको? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहें SPN9news. धन्यवाद।